पिछली बार, ट्रांस्फॉर्मर्स प्राइम में राचिट, बंबल बी के वोईस बॉक्स को हुआ गया था? पता नहीं कैसे वो मेगा ट्रॉन के हाथ लग गया और उसने उससे पूछताच की बंबल बी को सरने के लिए छोड़ दिया गया एक डॉक्टर उसे बचाने में काम्याब रहा उस डॉक्टर को लगा के वो और बेहतर कर सकता था यकीन नहीं होता, बंबल बी का टी कोग खराब नहीं, वो गायब है क्या वो होता है टी बोन की तरह? वो एक औरगन है जिसकी मदद से हम स्कैन और ट्रांसफॉर्म होते हैं तुम यहां क्यों आए हो? साथ मिलकर काम करना है इसलिए एक टी कोग टेकनोलजी नहीं है, बायालजी है हमारे पास दो और कॉडिनेट्स हैं जिनकी जानकारी ओरायन पैक्स ने जाने से पहले दी थी देखते हैं इन दो जगाओं से हमारे हाथ कौन सी नयाब चीजे लगने वाली हैं तुम्हारी सोच को क्या जंग लग गया है? तुम जानते थे कि वहाँ दुश्मन का पीछा करना पड़ सकता है और बंबल बी कार नहीं बन सकता उसमें कारूधार ली थी वेई, बी को होश आ रहा है तुम पहले ही अपना वोइस बॉक्स और टी कॉक खो चुके हो उससे दिल नहीं भरा जो स्पार्क भी खोना चाहते हो ऐसा मत क्यों बंबल बी, तुम बेकार नहीं हो देखो, मुझे भी बंबल बी की चिंता है लेकिन डिसेप्टिकॉन्स के हाथ आयोकॉन का एक नया हथियार लग गया है जो खतरनाक हो सकता है बीते वक्त की तारीफ करने से या दोश देने से वो बदलेगा नहीं कोशिश करो कि आइंदा कोई भी बेवज़े खतरा ना मोल ले बंबल बे, तुम बेश से बाहर नहीं जाओगे जब तक कि तुम्हारा खोया हुआ ठीकॉग मिल नहीं जाता बंबल बी का परिशान होना जायज है लेकिन तुम और मैं जानते हैं कि उसे पूरी तरह ठीक करने का एक रास्ता है एक ट्रांस्प्लांट लेकिन उसके लिए एक डोनर भी चाहिए कहीं और ढोनने की जरूरत नहीं है, डोनर तुम्हारे सामने है तुम्हारा दिल काफी बड़ा है लेकिन इस समाधान से हम एक आटोबाट को ठीक करके दूसरे को अपाहिज बना देंगे मैं टी कॉग उतना इस्तेमाल नहीं करता जितना बंबल भी करता है ट्रांस्फॉर्म होने की काबलियत मेरे किसी भी काम की नहीं मैं हर रोज यहीं बेस में रहता हूँ जहां मेरी सोच और मेरे हाथ ज़्यादा एहमियत रखते है मेरे हथियार और वील्स नहीं हमारी टीम एक और योद्धा को खोने का नुकसान नहीं झेल सकती तुम्हारी बात बिल्कुल ठीक है लेकिन यकीन मानू हम बंबल पी का टी कॉग वापस ले आएंगे आप्टिमस मेक दरिंदे है हो सकता है कि वो अब तक उसे पूरी तरह खराब कर चुके हो या ऐसी हालत हो कि मरमत ही नहो बाए राजट तुम जो कर सकते थे तुमने किया प्लीज ये मत समझना कि मैं उसका वोइस बॉक्स नहीं बचा पाया इसलिए उसकी भरपाई कर रहा हूँ मैं मैं वही करना चाहता हूँ जो सही हो बंबल बी के लिए हमारी टीम के लिए तुमने तो कमाल कर दिया नॉक आउट जानकर खुशी हुई लॉर्ड मेगाट्रोन लेकिन ये करता क्या है जान गए क्या करता है मुझे लगा मेरी खुशी खत्म होने वाली है यहीं वो जगा हाँ खजाना कैसा लगा साइलस मैं मेगाट्रोन को इंसानों से हाथ मिलाने की सलाह देता था देखो ना आटो पॉर्ट्स कई बार उनहीं की वज़े से एक कदम आगे रहते हैं पर वो खुद को बहुत बड़ा चाल पास समझते हैं पर असल में मेगाट्रोन तुम इंसानों के छोटे दिमाग से भी छोटी सोच रखते हैं बहुती छोटी सोच मैं तो बस साइस की साइस की बात कर रहा था क्या तुम कभी चुप नहीं रहते क्या मैंने तुम्हें कभी बदाया कि मैंने खुद एक आटो पॉट को मारा था ये है पूरी तरह से शुद्ध एनर जान जिसे हम ले जाएंगे और इस्तुमाल करेंगे मां स्पेशियों से बने मेरी दोस्त जिससे हम थाकतवर बन जाएंगे जाहिर सी बात है कि दूसरा पेशेंट मैं हूँगा इसलिए मैं सर्जरी नहीं कर सकता इसलिए तुम मेंसे किसी को ये काम करना पड़ेगा तुम सिर्फ तोड़ फोड़ ही कर सकते हो आरसी आप्टिमिस के हाथ ज्यादा स्थिर हैं स्थिर और ज्यादा बड़े भी जिनसे उसे काम करने में दिक्कत होगी आरसी तुम ये कर सकती हो तुम से ज्यादा हिम्मत वाली कोई नहीं सिर्फ मैदाने जंग में और अपरेटिंग थियाटर में नहीं एक ही बात है सिर्फ अगर चुरी तुम्हारे हाथ में हो तुम पर नहीं क्या इसका मतलब अपसे बंबल भी अम्बूलेंस में ट्रांसफॉर्म हो करेगा या चिच्च्रा हो जाएगा यह तो बहुत बुरी बात है तो मेरा शुक्रियादा काम पुरा होने के बाद करना है चलो बंबल भी तुम्हारी बारी तुम्हारी बारी राचिट चल बसा बिल्कुल नहीं एक और आइकॉन का रेडियो डिवाइस उसका सिगनल मिलने का मतलब है जिससे पिकॉन्स ने फिर से किसी हथियार को जमीन से निका रहा है आटो बाट्स चलने के लिए तयार हो जाओ येस हमारे पेशन्स को छोड़ कर राचिट पर बेहोशी का असर कम कर दो प्राइम एक जबर्दस खबर है प्राइम का है देखो उससे कहना मुझे सैटलाइट से कुछ तस्वीरें मिली है जिन से हमें मेक के सही ठिकाने का पता चल गया है क्या पुसिबत है वहाँ पर कोई है जो सिर्फ टू-टू में बात नहीं करता हो मैं समझाता हूँ क्या फ्यूज और के वोईस बॉक्स की मरंबत करनी है अब ये फ्यूज और कौन है पहाँ पर हो क्या रहा है अब ये बेंटोर से पूछ लो मैंने उस टैंक की वो हालत कर दी कि दीन का डिबबा बन गया लेकिन बी ओप्टिमिस ने तुम्हें बेस पर रहने को कहा था कोडिनेट्स भेज दीजी एजिन्ट फावलर हम उन्हें अप्टिमिस तक पहुचा देंगे यह क्या बात होई मेगा ट्रॉन ने हमसे इतनी महनत करवाई वो भी सिर्फ एक और हथोड़ा हासिल करने के लिए वो हथोड़ा तेरा असली प्राइम्स की एक पवित्र निशानी है सच में? लेकिन डिसेप्टिकॉन के बनाए हथियार जितना खतरनाक नहीं होगा न लगता है कि खतरे को टालने के लिए हासिल किये डिसेप्टिकॉन के हथियारों के साथ आइकॉन की तेजोरी में पड़ी हर एक एहम चीज को अलग-अलग दुनिया में छुपा दिया गया था और ये वाला तो सबसे ज्यादा एहमियत रखता है इसे सोलस प्राइम का फॉर्ज कहते हैं इसमें बसी रहस्यमई शक्तियां किसी भी चीज को मेकानिजम बना सकती है आपका मतलब इसकी मदद से हम जैसा चाहें वैसा हथियार बना सकते हैं या मुम्किन है कि बंबल बी के लिए एक नया टी कॉग बना पाए एनर जॉन को डालो काम कर रहा है एनर जॉन इससे हमारी बनाई फॉर्ज सब पर भारी फड़ेगी तुम्हारी बनाई फॉर्ज देखा जाए तो कुछ ही देर में हम एक चमतकार होता देखेंगे टी कॉक के बीना ये निहत्ता है क्योंग एक तुम्हारी बनाई पर जॉर्ज सब्ट एकुर्ग लॉर्ज से एक उत्पुर्ठी छावन्य। चलो, अब उठाओ इसे. आटर बाट्स, मारना तो दूर तुम मुझे चूबी नहीं पाओगे. झाल को अजबे तुम मुझे चुम मुझे चूम मुझे स कुम हैं। प्रिज आगे मुझे चूम मुझे फम्रें नहीं प्रेश भी चुम मुझे तुम आगे! हाथ आया पर काम ना आया हमारा ठिकाना और आविशकार दोनों खत्रे में है घुस पैठे को मार दो ट्रीकॉक को लेकर मुझे पहाड़ी पर मिलो मैं तुम्हारा भाड़ी का टट्टू नहीं हो मैं एक कमांडर हूँ एक कदम भी आगे पड़ाया तो समझ लो तुम्हारा कीमती पूर्जा गया राचिट कैसा लग रहा है बहुत अच्छा असल में ऐसा लग रहा है जैसे कुछ हुआ ही नहीं प्राइब क्या बात है एजेंट फाउलर क्या प्राइम कोडिनेट्स तक पहुंच गया कोडिनेट्स मैं के ठीका ने का मैंने आधे घंटे पहले भेज़े थे फिक्र मत कीजिए एजेंट फाउलर कोई उनसे निपटने गया है आप्टिमस को कुछ रिसेप्टिकॉंस को रोकनी जाना पड़ा तो उनके बज़े बंबल भी चला गया क्या बंबल भी क्यों चला गया स्वचुरी के बाद हालत मासुख होती है वो अलग बात है वरना क्या करोगे शूट करोगे अफसूस ट्रांसफॉर्म ना होने से बड़ा और कोई दुख नहीं है अब कभी भी तेज रफतार का मजा नहीं ले पाओगे एक आटो बाट होते हुए हारना तो उससे भी ज्यादा शर्म की बात है याँ वसे दो रादिया अब में अपमें अवर्म की ज्यादा शर्म की ज्यादा रहात है उसे तो उड़ा दिया, अब मैं भी उड़ता हूँ मेरा टी कॉग? हाँ, वो, बतकिस्मती से वो खमासान लड़ाई के दारान बरबाद हो गया लेकिन फिक्र करने की कोई बात नहीं है, सभी आटो बार्स में टी कॉग्स हैं हम जल्दी तुम्हारे लिए एक और ठोड निकालेंगे जल्द ही नहीं, वो मुझे चाहिए अब ही बक्त की करवट किसी पर भी भारी पर सकती है कल हीरो में दम था और आज विलन ज्यादा दमदार है कल दो बात प्रोड़ से नहीं नहीं तर आज जचाँ मेरा वाला ज्यादा बड़ा है कर अगल ड्यादा वाल अग्यादा! बुकहग! प्राइम्स की निशानी वो भी अर्थ पर डिसेप्टेकॉन के इतने काम आने के लिए मैं शुक्रियादा करता हूँ औराइन पैक्स का मैं ठीक हूँ आप्टिमस एजेंट पॉलर को किसी तरह में के ठीकाने का पता चल गया है बंबल भी वहां पहुँच चुका है यह क्या आप्टोबोट्स मेरा टीकोग राचिट ब्रिज को दुबारा शुरू करो और सर्जरी के तयारी करो मेरी वज़ा से फॉज मेगाट्रोन के हाथ लग गया अगर वो हमारे हाथ लग गया होता तो बेशक हमारे बहुत काम आता लेकिन मुझे यकीन है कि वो मेगाट्रोन के भी कुछ काम नहीं आएगा देखने से तो ये कोई बड़ा धमाका करने वाला हत्यार नहीं लगता मेरा शक सही था इसे काम करने के लिए प्राइम्स की ताकत चाहिए ये फोर्ज हमारे लिए एक बेकार आउजार है इसके बावजूद हमें इसे हर हाल में प्राइम्स की पॉंच से दूर रखना होगा जो कर सकता था वो मैंने किया हमारे जावास को तुम ही ठीक कर सकते थे मेरे दोस्त तो प्लान में बदलाव कब आया राचत ने अपना कॉग डोनेट क्यों नहीं किया बंबल भी को यह मन्जूर नहीं था बंबल भी आराम से तबियत सुधरने में वक्त लगता है कॉग की हालत बहुत खराब थे क्यों नहीं क्यों नहीं आराम से बंबल भी और जरूरत से ज़्यादा तेज मत चलाना भी के टी कॉग को देखकर लगा था कि वो कबार बन चुका है पता नहीं डॉक्टर ने उसे कैसे ठीक कर दिया राचट ने आज सिर्फ उसे ही ठीक नहीं किया प्राइम तुम सब दबाही रोकने के लिए हो या मचाने के लिए तुमने वादा किया था कि कोई भारी नुकसान होने नहीं दोगे मैं माफी चाहता हूँ एजेंट फावला लेकिन हम सब यहीं पर मौजूद है तुम देख सकते हो फिर यह बताओ कि यहां से करीब 35 किलोमेटर दूर ओमाह के पास दो बड़े ओटोबॉर्ट्स लड़ते हुए नुकसान क्यों कर रहे हैं शायद डिसेप्टिकॉंस हो आजकल डिसेप्टिकॉंस आपस में लड़ने लगे हैं लेकिन स्टार स्क्रीम ने उसे फिर से जिन्दा करके टेरकॉं बनाने की कोशिश की थी तो अब सवाल ये है कि उसके साथ लड़ कौन रहा है यकीन नहीं होता ये तो हम में सही कोई एक है वील जैक हाँ हाँ जैक लोट आया मुझे किसी के लोटने आ जाने से कोई वास्ता नहीं किसी भी तरह उनको रोको इस से पहले की ये हादसा सुर्खियां बन जाए किसी भी तरह जाए तुम अब बच नहीं पाओगे डिसब्टिकॉन मैं स्पेशल एजन फाउदर हूँ और तुम वोव मुझे पर क्यों भड़क रहे हो मैं तुम्हारी तरफ हूँ मुझे बता था मेरे दोस्त जरूर आएंगे ये ले जब हाँ ये जप पाएंगे इससे काम बन जाएगा आ फिर से मेरी कॉपी की भाग कहा रहे हो वेल जाग जाकी नहीं वेल जाग तुम अपनी मनमानी नहीं कर सकते जब तक हम इस दुनिया में हैं तुम वही करोगे जो हम सब के लिए सही है जरा प्यार से मेरा हाथ तोड़ोगे क्या हिलना बंद करोगे तो नहीं तूटेगा देखिये कमांडर उस नुकसान के लिए मैं माफी चाहता हूँ आइंदा ऐसा नहीं होगा लेकिन आपकी चानकारी के लिए बता दू कि मैं ड्रेडविंग का पीछा सेक्डों सालों से कर रहा हूँ मुझे लगा था तुम गैलक्सी में घूमते हुए बजे हुए आटो बोट्स डून रहे थे हाँ और वहाँ मुझे एक रेकर मिला था कौन? सी स्प्रे तो कैसा है अपना पुराना दोस्त? बिल्कुल ठीक नहीं है उसकी धच्चियां उड़ चुकी है क्या? नहीं ड्रेड विंग मेरी शिप जैक हैमर को सी स्प्रे का सिग्नल कई सालों पहले डैरन से मिला था मैंने उसे कॉन्टाक करके ट्रामडाउन सिस्टम में मिलने का फैसला किया लेकिन शायद ड्रेड विंग ने हमारा ट्रांसमिशन सुन लिया इसलिए वो सी स्प्रे तक पहले बाँच गया वो बॉम हम दोनों के लिए लगाया गया था पर मेरी किसमत अच्छी थी कि जैक हैमर उस धमाके को सैप आया मुझे ड्रेड विंग का सुराग मिला और कई सोलर सिस्टम स्टलाशने के बाद वो आखिरकार मुझे मिली गया उसका पीछा करते करते मैं यहां तक पहाँच गया अजीब इत्तिफाक है ना मैं ड्रेड विंग को जानता हूं वो शिकारी आर्मारा का कैप्टन था और अपने जुडवा भाई स्काइक्वेक के तरहा ही वो डिसेप्टिकॉन का वफादार भी था बेशक ड्रेड विंग टृत्वी पर अपने असली मालिक मेगा ट्रोन की सेवा करने आया होगा चाहे किसी के लिए भी आया हो मैं उसे छोड़ूँगा नहीं वेल जाक इस प्लानिट पर करोडों लोग रहती हैं डिसेप्टिकॉन पर हमला करने से पहले उसके असर को एक टीम की तरहा नापना होगा ताकि इनसानी आबादी को कोई नुकसान ना पहुँचे तो मैं क्या करूँ हाथ पर हाथ धरे बैठा रहूं तुम खुद को समझते क्या हो तुम्हारी वज़ा से आज हमारा रास खुल जाता कैसा रास हम भेज बदल कर बाहर जाते हैं तुम्हें भी बाहर जाने के लिए और्थ की वेकल में बदल ना होगा जिस स्पेश्शिप को तुमने यहां गिराया वो अर्थ की नहीं थी पता है मुझे उसे वहां से अटाने में कितनी तकलिफ उठानी पड़ी तुम्हें अपने इस ओटो बाट की लगाम खीचनी होगी प्राइम लगाम खीचनी होगी? कान खोल कर सुन लो मोटू जैकी देखो मैं आप्टिमिस प्राइम के लिए काम नहीं करता मैं उससे बात करता हूँ आपकी इजाज़त है? इजाज़त है इस नए आटो बोट में कुछ ज्यादा ही अकड़ है वील जाक और बल्क हेड रेकर्स के लिए काम करते थे एक ऐसा कॉमबाट यूनिट जिस पर किसी का हुक्म नहीं चलता था जिन मिशन से सब डरते थे उन पर ये जाते थे और उन में से कई तो लोट कर भी नहीं आए लोड मेगाट्रोन आपका गुलाम हाजर है उठो ड्रेडवेंग तुम गुलाम नहीं वफादारी की मिसाल हो वफादारी मेरी रगो में दोड़ती है पर मेरा यहां आने का एक और मकसद है मैं जानना चाता हूँ कि क्या यह सच है कि मेरा भाई अब नहीं रहा तुम्हें उसके बारे में कैसे पता चला हम दोनों में एक ही स्पार्क की दो टुकडे थे हमारे पुरजे अलग थे पर उनमें जान एक ही थी गैलक्सी के उस पार रहते हुए भी मुझे उसके दोबारा उठने और उसके स्पार के बुझने का एहसास हो गया था ये सच है कि आटो बार्ट्स ने स्काई क्वेक को जान से मार दिया लेकिन उस वक्त मैं खुद होश में नहीं था मैं इसी वक्त कसम खाता हूँ कि इसकी कीमत हर एक आटो बार्ट को चुकानी होगी आटो बार्ट्स को उनके किये की कड़ी सजा मिलेगी लेकिन कब और कैसे ये मैं तुम्हें बताऊंगा लेकिन मास्टर ज़रूरी मुद्दों से हटने पर हमें काम्याबी तेर से मिलेगी इस बात को तुम भी समझते हो ड्रेड विंग अब तुम मेरे हुकम पर चलोगे और जैसा मैं कहूँ वैसा ही करोगे जैकी अगर इंसानों की बात ना भी हो तो भी हम योई डिसिप्टिकॉंस पर हमला नहीं कर सकते हमारी संख्या कम है रोडबस्टर, पायरो, इंपक्टर, रोटोस्टॉम, सी स्प्रे सब मिट गए यही तो मैं समझाना चाहता हूँ रेकर्स हो या और चुबॉर्टस हमारी तादाद दिन पर डिंग कम हो रही है लेकिन आप्टिमस का साथ देने पर हम इस जंग को हमेशा के लिए हत्म कर सकते हैं आप्टिमस जैसे शक्स बातें बहुत बड़ी-बड़ी करते हैं लेकिन मुसीबत आने पर सबसे पहले वही भागते हैं रुको रुको रुको, मैं आप्चिमस को तुमसे बेतर जानता हूँ, मेरे लिए रिकर होना ही सब कुछ था, लेकिन बाद में सब बतल गया क्योंकि प्राइम ने तुम्हें सही रास्ता दिखाया, ब्ला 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 वील जैक, जानता हूँ, तुम मुझे सुन सकते हो, मेरे पास एक प्रस्ताव है क्या ये? ड्रेडविंग है मुझे इन कोडिनेट्स पर मिलो, अगर दम है तो तुम्हारा दम निकालनी के लिए तो मैं जरूर पहुंचूंगा जैकी, ये उसकी चाल है जानता हूँ, लेकिन आज तक ऐसी चाले मुझे रोक नहीं पाई क्या तुम साथ चलोगे? कम से कम बैक अप को तो बुलाने दो तुम जानते हो रेकर्स को बैक अप की नहीं बलकि क्लीन अप की ज़रूरत पड़ती है मुझे लगा था तुम नहीं आओगे मुझे अधूरे काम पसंद नहीं है बस यही है तुम्हारी चाल अगर तुम यहां से उड़ने की सोच रहे हो तो भूल जाओ मुझे मुझे बलकिट कर दो दूंए कर दो 정을 कना Спन करे कि और labeled के राद कर दो दूजका बल्क हेड का सिग्नल यहां से हजारों मील दूर है और मुझे लगता है कि वील जैक उसी के साथ है क्या तुमने उनसे कॉन्टाक्ट किया? कोई जवाब नहीं मिला इतनी देर कहां लग गई बल्क हेड कहीं प्राइम के साथ रहे कर तुम भी धीले तो नहीं पड़ गए तो मेरी बात ना मानो यह मैं समच सकता हूँ लेकिन मेरे किसी आटो बाट की जान को खत्रे में नहीं डाल सकते बुरा मत मानियगा सर बल्क हेड खत्रे से वाकिफ था हर रेकर होता है मुझे यकीन है कि वो यहीं कहीं होगा आप्टिमस बल्क हेड का सिगनल तुम्हारी जगे से आगे बढ़ गया है आप साथ चलेंगे तुम और बल्क हेड काफी पुराने दोस्त हो लेकिन फिर भी तुम अकेले काम करना चाहते हो रेकर्स तो कब के बिखर गए थे सर और वैसे भी अकेले काम करने में उल्चने कम होती है यहां पर काफी आबादी है जरा ध्यान रखना फ्यूल पंप्स को चिंगारी भी उड़ा सकती है वो ज्यादा दूर नहीं है हेई दोस्तों नहीं चाल इस बार तो तुमने मुसीबत को सीने से लगा रखा है मेरे दोस्त पीछे हट जाओ चैकी काम शुरू करते हैं क्या पहले कभी इसे टिफ्यूज किया है ट्रिगर नहीं है नकली वायर्स जूटे बटन काफी बढ़िया बॉम है प्रेट विंग कहा हूं तुम अपने काम को अंजाम दे रहा हूं लॉड मेगा ट्रॉन मैंने तुमसे इंतजार करने को कहा था ना माफ कर दीजे मेरे मास्टर लेकिन मैं आप्टिमस प्राइम को मिटा कर आपकी नजरों में ऊचा उठना चाहता हूं आप्टिमस को मिटाना इतना असान नहीं तुमसे पहले भी ऐसी नाकाम कोशिश करने वालों से मैंने यही कहा था जैकी चले जाओ वरना हम दोनों को क्लीन अप की ज़रूर है पड़ेगी मेरा ध्यान मत भढ़काओ बल्क आप्टिमस कहा है मैंने कहा था ना जब जान पर बनाती है तो सबसे पहले जेनरल ही भागते हैं नहीं आप्टिमस ऐसा नहीं है यकीन मानिये मास्टर कुशी देर में मैं आप्टिमस के साथ दो और की धज्या उड़ाने वाला हूं तुम्हारे महरूम चुड़वा भाई के खातिर इस बार तुम्हें इजाज़त देता हूँ लेकिन सिर्फ इस बार अगर ड्रेड विंग सही सलामत लॉट पाया तो मुझे हरानी होगी ये प्राइम कहा चला गया अगर तुम स्काइक्वेक जसे ही हो तो तुम्हारे लिए भी वफादारी और इज़त से बढ़कर कुछ नहीं होगा क्या कहना चाहते हो साफ साफ कहो बस इतना ही के मेगाट्रोन के लिए उन चीजों के कोई माइने नहीं है वो सिर्फ बरबादी और मनमानी करना जानता है लेकिन तुम सही रास्ता चुन सकते हो बॉम को डियाक्टिवेट कर दो मैं कहता हूँ चले जाओ मैंने सैंड केन पर तुम्हें अकेले नहीं छोड़ा था इसलिए यहां भी नहीं छोड़ूंगा देखो अगर कोई इस बॉम को डिफ्यूज कर सकता है तो वो सिर्फ ड्रेड विंग है ब्लास्टर की आवाज नस्दीक आ रही है शाहिद कमांडर माप करना जैकी तुम्हारी भलाई इसी में है टते कमांडर ब्लास्टर कर minha है झाल को डेला को अजरा दुछा वगारी है और बेचारी मचलिया बालकेट रुक जाओ और जाओ मेरे रास्ते से कम से कम मेरी बात तो सुन लो तुम सही थे सिर्फ ड्रेड विंग ही इसे डिफ्यूज कर सकता है और आप्टिमिस को ये बात मालूम है ड्रेड विंग बॉम डिफ्यूज करो या खुद ही उसके शिकार बन जा अपने भाई का बदला लेने के लिए मैं कुर्बान होने को तयार हूँ तो फिर हम भी अपने भाई जैसे दोस्त के लिए कुर्बान होने को तयार हैं वो भी तुम्हारे साथ हम यहां से हेलेंगे नहीं. तो ठीक है. मुझे लगाई था कि ब्लू या येलो वायर होगे. या फिर रेड. तो अब क्लिनअप के लिए किसे बोलाएं? आप्टिमस प्राइम अब भी जिन्दा है. और तुम भी ड्रेड विंग. तुम इसे अपनी जीत ही समझना, क्यूंकि स्काइक्वेक को दूसरा मौका नहीं मिला था. मुझसे मेरे भाई की बात मत कीजिए. लॉड मेगा ट्रॉन, मैं यहां सर्फ और सर्फ आपकी सेवा करने आया हूँ. सर्फ आपकी. सुनिए, कमांडर. आपके साथ काम करना मेरे लिए गर्व की बात थे. शायद आपको समझने में मुझसे भूल हो गई. और तुम्हें भी अपने दोस्तों की परवाह है, जबके तुम उसे खुल कर दिखाने से कत्राते हो. वो, अब मैं यहां नहीं रुक सकता है. मांज आओ, जैकी. अगर तुम चले भी गए, फिर भी लॉट कर यही आओगे. कितना फ्यूल बरबाद होगा, और एनरजन की काफी कमी है. फिर भी, यहां जगे की भी कमी है. मैं अपनी आजादी खोनी के लिए अब तक तैयार नहीं हूँ. थोड़ा घुन कर देखता हूँ, शायद यह प्लानेट मुझे रास आ जाए? जैक हैमर काफी अच्छी शिप है, लेकिन तुम्हें वेकल मोड के लिए अर्थ की कार चुननी होगी. अगर आपकी आग्या हो लौड मेगाट्रोन, तो जैसे साउंड वेव आयकॉन के डेटाबेस के बच्चे वेकोर्ट्स को सुलजा लेगा, जो वो जल्दी करने वाला है, वैसे ही आपकी सबसे काबिल चीज़ को काम मिलाना चाहिए. और वो काबिल चीज़ क्या है, एराक्नेड? मेरे तलाशने का जबरतस्त हुनर, जिसकी मदद से मैं बाकी के हत्यारों को ढूंड निकालूंगी. ठीक है. आपको हुनर की असली परख है, माइन लॉड. साउंड वेव. इसकी वफादारी का कोई सबूत है? हमें मेगा ट्रॉन के बिना काम करने की आदत डाल लीनी चाहिए. आपकी सेवा में हाजिर हूँ, लॉड मेगा ट्रॉन. मैं तुम्हें एक ऐसी जिम्मेदारी देना चाहता हूँ, जिसे सिर्फ मैं निभा सकता हूँ. अगर तुम काम्याब हुए, तो मैं तुम्हें अपना लेफ्टिनेट बना दूँगा. लेकिन वो ओदा तो अराकनिट का है. है नहीं था, ड्रेड विंग. और तुम उसके साथ अकेले मत जाना, वो खतरनाक हो सकती है, खासकर कमजोर पढ़ने पर. नहीं थाए, यहीं था. तो में नहीं लगता कि मेगाट्रॉन आजकल कुछ ज्यादा ही घबराने लगे हैं मेरा मतलब एक अंजान एनरजॉन सिगनल को ढूमनी के लिए उन्होंने अपने दो सब से कापल युद्धाउं को भेज दिया मेगाट्रॉन को मेरी और ड्रेडविंग की काबलियत पर भरोसा है दारसल मैं अपनी और ड्रेडविंग की बात कर रही थी ब्रेकडाउन मुद्दे से मत भटको हम दोनों को ये काम मिलकर करना है बिलकुल ब्रेकडाउन तुम जानते हो कि मुझे तुम पसंद नहीं हूँ और मैं भी तुम्हें एक आँख नहीं भाती बस बहुत हो गया रुको ठाइड गॉत, बॉप तुम्हें नहीं defeated थी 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 यह एल जहीं हूँ खिएवशने अपिग्यार इसन भी गात घ्यार्विंग भ्लाएण mental сказал Chief लुप मैं टुम्हें हो गरि Greek से ठ Теперь ब्रेक्डाउन, बेवकूफी मत करो, मुझे छुडाओ अब तुम गई ब्रेक्डाउन, बताओ तुम कहाँ पर हो, ब्रेक्डाउन ब्रेक्डाउन, बताओ तुम कहाँ पर हो, ब्रेक्डाउन ब्रेक्डाउन मेक वन्टू साइलेस हमें कुछ बहुत ही काम की चीज मिली है और वो जानी पहचानी लगती है मैंने भी कैसे तिन आ गया है और जॉन की टुकडों के लिए दर दर भाठक रहा हूं इंसिक्टी कान प्रिथवी पर मेरी बात सुनो कीड़े वो एनर जान मेरे हवाले कर दो तुम्हारी इतने हिमते कीड़े होकर मुझे पीड दिखाते हो मैं कमांडर स्टार स्क्रेम हूँ ठीक है रख लो एनर जॉन मेरी बात दुआ लगी कि तुम्हें हाँ मेरे घुलाम मेरे पास आओ मेरा हुकम मानो मेरी पूजा करो इसकी क्या जरूरत थी? क्या? तुमने एक कमांडर की पेसा दिखी और इस डायन की गुलामी कर रहे हो? स्टार स्क्रेम इतना नाराज होने की जरूरत नहीं वैसे भी इस दरिंदे और मुझ में ज्यादा फर्क नहीं है यहां तक कि हमारी फित्रत भी एक जैसी है तुम यहां क्या कर रही हो? डिसेप्टिकॉन से इस्तमाल की हुए माइंस में नहीं लोटते सिर्फ तुम ही एक बागी डिसेप्टिकॉन नहीं जोसे एनर्जॉन की जरूरत है क्या तुम्हारा यह हाल आटो बोट्स ने किया? या मेगाट्रॉन तुम्हें किसी खास मिशन पर ले गया था अरैकनेड? मेगाट्रॉन नहीं आये थे लेकिन जो आया था उसका हाल देखने लायक था जानती हो एरैकनेड हम एक ही नाओ में सवार हैं हमें पुरानी बाते भूल कर हाथ मिला लेना चाहिए इस दरिंदे का इस्तमाल करके हम दोनों इसके जर्ये मेगाट्रॉन को हमेशा के लिए खत्म कर सकने हैं फिर डिसेप्टिकॉन्स पर हमारा राज होगा हमारा? बस हमें मेगाट्रॉन को यहां लाना होगा उसके सारे साथियों से दूर ताकि हम उस पर हावी हो सकें और वो भाग नहीं पाएगा अच्छा प्रस्ताव है लेकिन तुम्हारे साथ वक्त बताने या मिलकर डिसेप्टिकॉन पर राज करने में मुझे कोई दिल्चस्पी नहीं है हाला कि मुझे मेगाट्रॉन को मारने की तरखीब पसंद आए बदले से अच्छी कोई चीज नहीं तुम्हारे दिल में जो आए वो करो पहले मैं इस दरिंदे की ताकत का नमूना दीखना चाहती हूँ क्यों न ऐसे तुम पर या आजमाया जाए क्या हम दोनों तो पार्टनर्स थे ना तुकडे कर दो इसके यह क्या है एक हाई फ्रिक्वेंसी सिगनल जिसमें एक संदेश भी है फिर से स्टार स्क्रीम मेरे पास ऐसी जानकारी है जो तुम्हारे बहुत काम आएगी साथ में फर्स टेट भी लाना आजाओ जल्दी बताओ मुझे पता चला है कि अराटनिट मेरी तरह बागी बन चुकी है तो हम क्या करें वो बहुत जल्द हमला करने वाली है मैं इंसानों के उपर पर मैं तुम्हें उसका ठिकाना बता सकता हूँ मुझे तुम पर यकीन नहीं ऐसे कैसे नहीं है मैंने तुम्हें डेसेप्टिकॉन के स्पेस ब्रिज का सही पता बताया था तब ही तुम ऑप्टिमस को बचा पाये है कि नहीं हाँ लेकिन फिर तुमने मेक के साथ बंबल बी का टी कॉक चुराया लेकिन उसे वो वापस मिल गया था मैं मानता हूँ कि उन खिनों ने इंसानों का साथ देना मेरे जिन्देकी की सबसे बड़ी भूल थी लेकिन मैं अकेला हूँ जिन्दा रहने के लिए कुछ तो करूँगा ना पर मुझे भारी कीमत चुकानी पड़ी अब मेरे पास मेरा अपना टी कॉग नहीं है तुम्हारा टी कॉग ले गए इसी लिए तुम्हें मुझसे कोई खत्रा नहीं लेकिन अराक्निड और इंसेक्टिकॉन से खत्रा है एक इंसेक्टिकॉन यहां कैसे मैं उससे यह जरूर पूछता लेकिन मैं एक पतली से सुरंग में घुसकर खुद को बचाने की कोशिश कर रहा था ताकि वो दरिंदा मुझे चवाना जाए और एराक्निड तमाशा देख रही थी ब्रेकडाउन के सिगनल ना मिलने की वज़ा साफ है कि वो नहीं बचा लेकिन तुम उसके तूटे पुर्जे क्यों नहीं ढून पाए क्या बात है ब्रेकडाउन की कोई खबर सिगनल को ट्रेस करो मेगाट्रोन तुमने इतने उचे ओदे वाली ओफिसर को मारने के लिए मामूली चमचे भेजे मुझे लगा था तुम ये काम खुद करना चाहोगे क्या ये चुनौती है नहीं, इन्विटेशन है और अब तक साउंड वेव मेरे सिगनल ट्रेस करी चुका होगा इसलिए तुम्हें पता देने की ज़रूरत नहीं मैं अभी आया मैं भी साथ चलता हूँ तुम अपना मौका गवा चुके हो स्टार स्क्रीम ने जो कोडिनेर्स दिये हैं वो किसी खाली पड़ी डिसप्टिकॉन माइन के हैं एक सेकंड तुमने फिर से स्टार स्क्रीम का इलाज करके उसे जाने दिया और क्या करते यहां बुला कर उसकी खातरदारी मेरे लिए अराकनिट से बदला लेने का ये एक अच्छा मौका है लेकिन वो अकेली नहीं जिसने मेरे पार्टन को मारा तुमने उसकी हालत नहीं देखी स्टार स्क्रीम कमजोर और मिहाद था था और इंसेक्टिकॉन की मौजूदगी का पता चलना हमारे लिए फाइदे मंद है पहले भी स्टार स्क्रीम की खबर बहुत काम आई थी वाह जब चाहे दोस्त बनता है जब चाहे दोखा देता है हमारे पास साइबर्टरॉन जैसे साधन मौजूद नहीं है इसलिए हमारे दुश्मनों को पकड़ कर हम कैद नहीं कर सकते इसके बावजूद किसी भी नहत्ते और कमजोर जीव को मारना मेरे उसूलों के खिलाफ है तुम वक्त बरबाद नहीं करते तुम्हारे दगाबादी के दिन पूरे हो चुचके है जब तुम दोनों यहां हो तो मेरा क्या काम मेगा ट्रॉन तुम्हारा लीडर है घुटने तेको मैले कहा घुटने तेको पुम्हारा लीडरा लीडरा लीडरे उन्हारा लीडरे ट्रॉने तेको तुम और तुम्हारा ये दरिंदा नहीं जानते कि मैंने कैयान की गहराईयों से अपना हुनर हासिल किया है पोश्यारी से आगे बढ़ना खत्म कर दो इसे वो मेगाट्रोन के बारे में उसने नहीं बताया था लगता है स्टार स्क्रीम ने ये सारा जाल इसलिए बुना ताकि उसके सारे दुश्मन आपस में ही लड़कर खत्म हो जाए हमारा इस्तेमाल किया अगर मेगाट्रोन बचा तो तुम उससे नहीं पट लेना अराकनेड मेरी शिकार है तुम आज का दिन आश्चरियों से भरा है आज का दिन आश्चरियों से भरा है जो भी के उनके ग्लैडियेटर के रास्ते में आएगा उसका यही अश्र होगा फिर चाहे वो डिसेप्टेकान हो या आटो बाट इस वक्त मैं नियाता हूँ और कमजोर हो चुका हूँ तो बताओ अप्टिमस तुम मुझे जिन्दा खैद करोगे या मुझे यहीं खत्म करोगे जो ना सोचो वही हो रहा है अब क्या होगा आज मैं मेगा ट्रॉन को तो खत्म करने में ना काम रही लेकिन मैं तुम ही जिन्दा नहीं छोड़ूंगी तुमने बिल्कुल सही कहा था एरेटनेड बदले से अच्छी कोई चीज नहीं मेगा ट्रॉन को हमारे साथ भेज दो तो हम किसी को कुछ नहीं करेंगे इसका भरोसा मत करना ये चूट बोल रहा है ड्रॉड विंग जबान से मुकर तो नहीं जाओगे ड्रॉड विंग ने तुमें जबान दी है पर मैंने नहीं खत्म कर दो इने मेरे मना करने के बावजूद तुम मेरे पीछे आए तुम एक अच्छे लेफटिनन बनोगे जबरदस्त लड़ाई हुई जानती हो मुझे जितनी नफरत आठ पैर वालों से है उतनी ही नफरत तो पैयों वालों से भी है आगे बढ़ो ले लो अपना बदला मुझे याद है जब मेरी हालत तुम्हारी तरह थी तब तुमने मुझे जिन्दा छोड़ दिया था अब हिसाब बराबर हुआ अशे तुम कहा पर हो मुझे मदद चाहिए जंदा हूँ और अराकनेट भी कम से कम मेगाट्रोन ने एक मकाड़े को तो मसल दिया स्टार स्क्रीम मैं तुम से बदला लेकर रहूंगी लगता है मेरी फॉर्ज जल्द तयार होकी अची सोल्जर करते मेग्स साइट से निकल जाओ बेवकूफ ये कोई हादसा नहीं था कोई मुझे मारने की कोशिश कर रहा है प्राइम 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 इस बड़ दो प्राइम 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 राइम प्राइम प्राइम तुम्हारे दिमाग को जंग लग गया है क्या गो गो और तेज चलाओ मीटो जो जयक कम ओन ये क्या राफ तो आगे निकल गया प्राइम मुझे सुन सकते हो मुझे माफ करना एजेंट फॉलर आप्टिमस इस वक्त यहां नहीं है अब तो मेरा शक यकीन में बदल गया कि आप्टिमस ही मुझे मारने की कोशिश कर रहा है एजेंट फॉलर ऐसा हूँ ही नहीं सकता वो सकता नहीं हो रहा है झाले प्रिएलेट टुटे एंड साथी है Come on, come on! Ryan, नहीं! लगता तो अप्टिमस ही है! प्राइम्स भागते नहीं! क्या तुम ठीक हो एजेंट? तुम्हें क्या लगता है? हाँ, बहुत अच्छे! रॉष्णी के तरफ देखो! रुखो क्या? बेहोश भी रॉष्णी को देख करी हुई थी! आर्से, तुम ठीक तो हो ना? हाँ, पर आप्टिमस नहीं चाहते थे कि मैं ठीक रहूं! देखा मैंने कहा था नामुम्किन! मैं वही कह रही हूँ जो मैंने देखा! लेकिन आप्टिमस एजेंट फावलर को मारने की कोशिश क्यों करेंगे? शायद आप्टिमस दुबारा खुद को दिसेप्टिकॉन समझने लगे हो! या आप तक अच्छा रोबोट बनने का नाट कर रहा है! प्राइम चाहे किसी भी वज़ा से ये कर रहा हो! पर है तो बड़ी परेशानी की बात! ऐसा कुछ भी नहीं है! मैं आप्टिमस का सिगनल ढूनता हूँ! फिर तुम्हें यकीन हो जाएगा कि वो तुम्हारे आसपास भी नहीं था! सच तो ये है कि वो इसी वक्त अंदर आ रहा है! सब कुछ ठीक तो है ना? सब कुछ ठीक तो है ना? हमें बस जानना था आप कहां गए थे! तुमसे कॉंटाक्ट नहीं हो पा रहा था! मैं हमारे कम्यूनिकेशन रेंज से बाहर था! आराम से! एक सब्टेरेनियन एनर्जॉन डेपॉजित में! घौर से देखो ये वही हैं! तुम पैचान नहीं बाहरे! हमें माफ कीजीगा! इनका कसूर नहीं है प्राइम! आज हाइवे पर एक बड़े से ट्रक ने मुझ पर अचानक से हमला किया! और वो हू बहू तुम्हारे जैसा दिख रहा था! क्यान माता मुझडश एक उतारää dilem था थाòng कप ये चुम्हारे पर घचानक मुझश ओए कुम्हारे संस्योन। रपिछवस रा फोग है मुदह पriasचान है तुम्हारे क्युम्हारे यह रिस्ट्रिक्टिटिड एरिया है अनिकलो परना हम कोल ही चला देंगे मैं हूँ अप्टिमस प्राइम आटो बोट्स का लीडर और ये है मेरा संदेश फालो स्पीकिंग क्या ऐसा हो ही नहीं सकता क्योंकि ना तो मेरा दिमाग खराब है ना ही मैंने कोई नशा किया है वो नहीं हो सकता मिलिटरी बेस पर आचानक हमला हुआ है आप्टिमस प्राइम ने किया है वो स्ट्रक ने नहीं आटो बोट ने बड़्या प्राइम प्राइम नेश तुम तुम हम प्राइम आप कर्दों प्राइम वहां देखो और भी हमला बर आ गए हैं पाइरिंग जारी रखो आटो बाक्स वापस बेस पर चलो हम किसी भी इंसान पर हमला नहीं करेंगे नहीं जेनरल प्राइस आप्टिमस प्राइम ने वहां हमला नहीं किया क्यूंकि जब वो हाथसा हुआ प्राइम मेरे साथ था बिल्कुल सही सर आटो बाक्स बेस पर आये थे लेकिन पहले हुए हमले को रोकने के लिए पर सर मैं जी सर मैं समझता हूँ तो क्या कहा उन्होंने सभी सोल्जर्स को यह हुक्म दिया गया है कि जहां कहीं भी कोई आटो बाट दिखे उसे मार गिराओ वो ऐसा नहीं कर सकते पर इन्होंने कुछ नहीं किया आप्टिमस को फसाया गया है अफसोस की बात है लेकिन मिलिटरी का ओर्डर हमें रोक नहीं सकता वो बहरूपिया इन्सानों के लिए बहुत ही बड़ा खत्रा है तीस फुट का ट्रांस्वार्म होने वाला बहरूपिया वो काम्याब हो ही गए वो दरिंदे आखिर उस कोट को समझ ही गए मैक सर, क्या उसके इस्तेमाल से कोई परिशानी हुई टेलेप्रेसेंस इंटरफेस ने बहतरीन काम किया है वहिकल और रोबोट दोनों मोड में मैक ब्रेकडाउन को उठा ले गए थे और लगता है कि उन्होंने उसकी हर एक पुर्जे को खोल कर अच्छे से समझा है कि उनके पास स्टार स्क्रीम का टी कॉग भी है जिसे उन्होंने आपके बहरूपी रोबो में लगा डाला और ट्रांस्फॉर्म होने के लिए तुम्हारी जैसी वेहिकल का ही स्कैन किया फिर उसे एनरजॉन से भर दिया और लो बन गया पापी ऑप्टिमिस प्राइम तो उन्हें रोकी कैसे वो फिर से कहीं भी हमला कर सकते हैं ये जरूरी नहीं है भले ही मैक हमारी बायालोजी समझ गये हो लेकिन वो हमारे टेकनोलोजी को सीख नहीं पाएंगे बिना ग्राउंड ब्रिज के बहरूप ये प्राइम को कहीं भी पहुँचने के लिए वेहिकल मोड में ही जाना होगा मुम्किन है कि मैक का बेस दोनों घटना वाली जगाओं के करीब ही हो तो फिर इंतजार किस बात का? चलो चलकर मैक के साइंस प्रोजेक्ट का सत्या नाश कर दें एजेंट फाउला, बहतर होगा कि तुम अपने आपको मैक के रोबाट के सामने लाने का जोखिम ना उठाओ तो तुम्हारे लिए भी बहतर होगा कि तुम किसी भी मिलेटरी सोलजर के सामने जाने का जोखिम ना उठाओ जब तक जरूरत नहीं पड़ेगी हम वेहिकल मोड से नहीं निकलेंगे एजेंट फाउला यहाँ पर सिर्फ सुखी जाडिया है और यहाँ सिर्फ चटाने बंबल बेई बड़ी सावधानी से आगे बढ़ना चपा चपा च्छान मारना हम तुम्हारे कुआडिनेट्स पर ही मिलेगे ओटो बोट्स का जवाब नहीं लेकिन मैं भी उनसे कुछ कम नहीं बंबल बेई चौकन ने रहना मेरा बहरूपया कहीं भी हो सकता है माव करना मैं समझाना है बंबल बेई क्या तुम सुन रहे हो तैयार हो जाएं और मुझ ऐसी दिखने वाली हर चीज से बच कर रहना कर दो कर रहना प्रफण अगर मुझे उस रोबो को कंट्रोल करने वाले रिमोट की फ्रिक्वेंसी मिल जाए तो मैं बता पाऊँगा कि वो उसे कहां से चला रहे हैं रिमोट मतलब? तुम्हें क्या लगा? मैक ने असली अटॉनोमस रोबो बनाया है वो रिमोट से चलने वाला रोबो है मुझे लगा था साइलस उसमें बैच कर उसे चला रहा है क्योंकि जब उसे बल्क हैट का पंच पड़ता है तो डिशूम अहाँ मुझे फ्रिक्वेंसी मिल गई तो जल्दी से ब्रिच को खोलो एजेंट फावल अप्टिमस ने तुम्हें इस मामले से दूर रहने को कहा था याद है इसी में तुम्हारी भलाई है देखो रैचेट मैं किसी भी आटोबोट से लड़ने नहीं जा रहा लेकिन इस सब के पीछे एक इनसान का हाथ है और शायद तुम नहीं जानते कि मैं एक हाईली ट्रेंड गवर्मेंट ग्रेट का इनसान हूँ हाँ और साइलस ने इन्हें मारने की कोशिश की थी बतला तो बनता है ओप्टिमस प्राइम फिर मुलाकात हो गई तुम्हारा शर्यंतर खत्म हुआ साइलस अच्छा फ्लाइट स्कूल में जो नाष्टा किया था लगता है सब बाहरा जाएगा एजेंट पाउला फ्रिक्वेंसी वहां से नौत की तरफ सो मीचर की दूरी से ट्रांस्मिट हो रही है समझ ग्यों मेरे रोबोट में भी तुम्हारी ही जितनी ताकत रफ्तार और बारूद है और हमारी कामबाट ट्रेनिंग के वज़ा से मेक ने इनसान और मशीन का एक बहतरीन मिल बना डाला है लेकिन तुम में और मुझ में एक एहम फर्क है मुझे दर्द महसूस नहीं होता ये तो बस शुरुवात है सोचो मेरी ट्रांस्फर्म होने वाली रोबोट की फॉच कैसी होगी कोई भी मेक के सामने आवाज उठाने की हिम्मत भी नहीं करेगा मैं करूंगा साइलस एजेंट फाउला आखिरकार मुलाकात हो ही गए मैं तुम्हारा ये खेल खत्म करने आया हूँ एक्स मिलिटरी स्पेशल टाक्टिक्स और तुम आमी रेंजर्स लेकिन तुम में अब वो बात नहीं रेप में नहीं हूँ तो क्या हुआ तुम्हारे लिए काफी है मुझे बस तुम्हारा ध्यान प्राइम से हटाना था मेप रेंजर्स इस इस कि ऱ बस बेवी div इस नहीं, नहीं, नहीं एजएंट फाउलर? मिलिटरी के लोग आ गए हैं तुम्हें अब बेस पर लॉट जाना चाहिए प्राइम उन्हें मैं समझा दूँगा तो हूब हूब ऑप्टिमिस जैसे दिखने वाले रोबोट के हाथों मार खाने पर तुम्हें कैसा लगा? मैं उस मंजर को बुला नहीं सकती सवाल ये है कि अपने लीडर को खोने के बाद भी मैक अपना अधूरा काम जारी रखे गिया नहीं एक बुरी खबर है हमने सारे मलबे को हटा कर पूरी जगा को छान मारा लेकिन साइलस का नामो निशान तक नहीं मिला उनके अंदरूनी हिस्सों को बहुत गहरी चोड पहुँची है और उनका इलाज करना नामुम्किन लग रहा है लेकिन हमारे लीडर की किसमत अच्छी है कि मैक कभी हार नहीं मानता